Hello friends, shreyafashion में आपका स्वागत है। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही आप घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि जैसे ही मैं नया वीडियो बनाऊं तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और आप मेरे फेसबुक पेज को भी ज़रूर फॉलो करें। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये देखिए उषा जेनोमे की ड्रीम स्टिच मॉडल है और इसमें मैं आपको धागा कैसे लेआउट करते हैं वो बताऊंगी और साथ ही मैं आपको बॉबिन भरना भी बताऊंगी। तो सबसे पहले हम बॉबिन भर लेते हैं। उसके लिए ये देखिए ये ये एक्सटेंशन टेबल है, इसको हम इस तरह से बाहर निकाल देंगे और ये देखिए इस तरह से हम इसको नुक्के को ऐसे पकड़ेंगे और ये इजीली बाहर आ जाएगी ऐसे। इसे लगाना और निकालना बहुत ही आसान है। और ये इसमें प्लास्टिक की बॉबिन आती है, तो आप इसमें प्लास्टिक बॉबिन ही लगाएं क्योंकि इसमें अगर आप मेटल की बॉबिन लगाएंगे तो ये बॉबिन केस घिसता है, इसलिए आप इसमें प्लास्टिक बॉबिन लगाएं। और इसमें देखिए इस तरह से फिक्स होनी चाहिए ऐसे, ये ज़्यादा लूज नहीं रहनी चाहिए और ज़्यादा इस तरह से गैप नहीं रहना चाहिए, इस तरह से रहनी चाहिए। देखिए बहुत बार क्या कि हम बॉबिन केस को साथ में नहीं ले जाएंगे और हम इसमें बॉबिन ले आएंगे तो वो छोटी आ जाती है, तो आप ये ध्यान रखें। तो अब हम सबसे पहले इसमें केबल लगाएंगे। ये देखिए अभी ये ऑफ है, तो आप ऑफ रखकर ही केबल लगाएं इसमें। और अब हम इसको स्विच बोर्ड में लगा देते हैं। और अब यहाँ से देखिए, यहाँ से आप मशीन को ऑन कर दीजिए और अब आप स्विच से ऑन कर दें। ये देखिए ये इसमें लाइट जल गई है। अब हम इस स्पूल को स्पूल पिन में लगा देंगे और अब इस थ्रेड गाइड में लगाएंगे और सेकंड थ्रेड गाइड में लगाएंगे और इस बॉबिन को हम इस बॉबिन होल्डर में लगा देंगे। ये देखिए हाथ से कर दें आप राउंड इस तरह से और फिर इसको राइट साइड प्रेस कर दें और एक्स्ट्रा धागे को आप काट लें। अब आप फुट कंट्रोलर को दबाओगे, देखिए ये देखिए अभी हमारी बॉबिन भरते समय ये देखिए नीडल भी चल रही थी। आपको ऐसा नहीं करना, आप ये देखिए हैंड व्हील को अगर बाहर निकाल लेंगे तो नीडल नहीं चलेगी। देखिए मैं आपको हैंड व्हील को बाहर निकाल देती हूँ। अब मैं आपको मशीन चला करके बताती हूँ। ये देखिए अभी इसमें नीडल नहीं चल रही है, तो आप ऐसा ही करें, जब भी आप बॉबिन भरें हैंड व्हील को बाहर निकाल लें। और इसमें ऑटो ट्रिप सिस्टम है, जैसे ही आपकी बॉबिन फुल भर जाएगी ये बंद हो जाएगी। मैं आपको बताती हूँ।
ये देखिए, ये ऑटोमेटिक बंद हो गई है। अब हम इसको लेफ्ट साइड की तरफ इस तरह से पुश करेंगे, ये देखिए, और हम बॉबिन को बाहर निकाल लेंगे। अब आपको इस बॉबिन को कैसे लगानी है बॉबिन केस में वो मैं आपको बता देती हूँ। इस तरह से आप बॉबिन को पकड़े, ये देखिए बड़ा हिस्सा यहाँ जो चौड़ाई वाला हिस्सा वो हमारी अपनी तरफ है। ये देखिए यहाँ पर पतला वाला सिरा है और इधर मोटा वाला है। इसी तरह से ये बॉबिन भी आप ऐसे देखिए धागे के इस डायरेक्शन में रहना चाहिए जिधर पतला हिस्सा है। एक ये एरो बन गया, इधर चौड़ा और इधर पतला। इसी तरह से ये धागे को रखना है। देखिए ये पतले हिस्से की तरफ रहना चाहिए, इसको आप उल्टा नहीं लगाएं, कुछ लोग इसको उल्टा भी लगा देते हैं। अब आप इस धागे को ऐसे लाएं और इस तरह से आई होल में लाकर छोड़ दें इस तरह से। और अब आपको इसको थोड़ा सा खींच लेना है, इतना सा, और इसको ऐसे पकड़ करके इसको ऐसे लगा देना है। ये जो आप देख रहे हो तीखा निकला हुआ हिस्सा वो देख रहे हो, वो इस होल में जाकर फिट हो जाएगा। ये देखिए, फिर आप इस धागे को अंदर डाल करके और बंद कर दें। और अब आप इसमें कैसे आप धागा डालेंगे वो बताती हूँ। स्टेप वन तो जैसे यहाँ मैंने डाल रखा, फर्स्ट थ्रेड गाइड में धागा डालेंगे। फिर सेकंड है आप यहाँ थ्रेड टेंशन के पास होके इस तरह से यू टर्न लेंगे यहाँ से नीचे से, और फिर एक इधर, ये देखिए। अब आपको हैंड व्हील को अंदर की तरफ पुश करना है, क्योंकि हमने जब धागा भरा वो हैंड व्हील बाहर निकाला है इसलिए बाहर ही है। तो इस तरह से आप हैंड व्हील को अंदर की तरफ पुश कर दें और इसको अपनी तरफ घुमा करके टेकअप लीवर को बाहर लाना है इस तरह से। ये देखिए, ये टेकअप लीवर बाहर आ गया। अब इस तरह से राइट हैंड की तरफ से लेफ्ट हैंड की तरफ जाना है इधर ऐसे, और इस टेकअप लीवर में धागा आ जाएगा। अब हम वापस फिर से नीचे की तरफ जाएंगे और नीडल पर जो थ्रेड गाइड है उसमें हम इस धागे को लगाएंगे इस तरह से। अब हम सामने से धागा पीछे की साइड में डालेंगे। धागे को हम थोड़ा सा काट लेते हैं ताकि धागा आसानी से डाल सकें। धागा डालने से पहले आप फुट को नीचे कर दें ताकि आपको पूरा स्पेस मिल जाए और नीडल भी मैक्सिमम ऊपर ले आए। ध्यान रखें इसमें धागा बिल्कुल सामने से डालना है आपको, धागे में आटी नहीं बननी चाहिए इसमें, नहीं तो इसमें स्टिच सही से नहीं आएगी और पूरा वो फंस जाएगा। अब हम हैंड व्हील को घुमाएंगे इस तरह से और नीचे का धागा ऊपर लाएंगे। उसके लिए हम फुट लिफ्टर को ऊपर उठा देंगे और हैंड व्हील को घुमा करके और नीचे का धागा हम बाहर लाएंगे।
ये देखिए इस तरह से नीचे का धागा बाहर आ गया। फिर दोनों धागे को आप पकड़ करके पीछे की तरफ कर दें। अब हम स्टिच करके चेक कर लेते हैं। एक बात मैं आपको बताना चाहूँगी फ्रेंड्स कि हमेशा थ्रेड टेंशन आप ऊपर की और बोबिन की बराबर इक्वल रखें तो अच्छी स्टिच आएगी। और ये देखिए ये पैटर्न सेलेक्टेड Dial है, जितने भी ये पैटर्न दे रखे हैं इनको ये इस पैटर्न सेलेक्टेड Dial से ही सेलेक्ट करते हैं। जैसे यहाँ एक मार्किंग दे रखी है देखिए, तो आप इस मार्किंग की सीध पे जिसको भी आप सेलेक्ट करोगे, जैसे ए की सीध में आप कर लोगे सेलेक्ट तो ए वाला, ए वाली डिजाइन बनेगी। ए पर है बिल्कुल छोटी स्टिच और बी पे है मीडियम स्टिच और सी पर है और बड़ी स्टिच। जैसे कच्ची सिलाई करनी है तो आप सी पे कर दीजिए और मीडियम स्टिच रखते हैं, नॉर्मली हम मीडियम स्टिच रखते हैं बी पर, तो हम इसको बी पे सेलेक्ट कर लेते हैं और अब हम स्टिच करके चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए ये फुट कंट्रोलर है, इसको आप जितना दबाओगे, जैसे आप इसको तेज दबाओगे तो मशीन हमारी तेज चलेगी और इसको कम दबाओगे तो ये धीरे चलेगी। आपको चला करके चेक करके ये देखिए, ये देखिए हमने इसको धीरे दबा रखा है और अब ये देखिए ये तेज दबा दिया हमने इसको। हमेशा आपको इसको हैंड व्हील को अपनी तरफ घुमाना है ऐसे। ये देखिए इसकी स्टिच, ये बी पर रखकर हमने स्टिच की है और पीछे से भी ये देखिए इस तरह से ये सभी डिजाइन मैं आपको स्टेप बाय स्टेप वीडियो बना करके बता दूंगी इन सभी का, और इसमें कौन-कौन से फुट हम लगा सकते हैं वो भी मैं आपको जल्द ही वीडियो बना करके बता दूंगी। और इस मशीन के अलावा भी मैंने कई मशीनों पर वीडियो बना रखे हैं, वो आप देख सकते हैं। अगर आपके पास नॉर्मल सिलाई मशीन है तो उसके भी मैंने वीडियो बना रखे हैं। और, और इसी में मैंने एक Usha Janome वंडर स्टिच सिलाई मशीन है, उसके ऊपर भी मैंने कई वीडियो बना रखे हैं, वो आप देख सकते हैं। और इसी के भी मैं सारे वीडियो स्टेप बाय स्टेप बना दूंगी, आप मेरे चैनल पर जाकर देख लीजिए। फ्रेंड्स, आप मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें। थैंक्स।